कोई भी सच्ची प्रार्थना सदा स्वयं से ही की जाती है। प्रार्थना अगर सच्ची है तो वो स्वयं से ही की जा रही है, क्योंकि हमें बनाने या बिगाड़ने वाला है कौन? हम ही है ना। कहते हैं उपनिषद कि तुमसे बड़ा तुम्हारा कोई मित्र नहीं और तुमसे ही बड़ा तुम्हारा कोई रिपु नहीं। अमृत बिंदु उपनिषद याद है? तुमसे बड़ा तुम्हारा कोई हितैषी नहीं और तुमसे बड़ा तुम्हारा कोई शत्रु नहीं। तो तुम्हारी जिंदगी बनेगी या बिगड़ेगी ये निर्भर किस पर करता है? तुम पर। तो तुम्हारी जिंदगी को नियंत्रित करने वाला फिर कौन है? तुम हो। अरे ये तो तुम फंस गए। कोई है जो तुम्हारी जिंदगी पर शासन रखता है, नियंत्रण, वो कौन है? और तुम्हारी जिंदगी चल रही है गड़बड़। जीवन में तमाम तरह के दुख हैं, क्लेश हैं, व्याधियां। तो प्रार्थना तो करनी पड़ेगी क्योंकि जीवन ठीक नहीं चल रहा है। तो प्रार्थना उसी से करोगे ना जो तुम्हारे जीवन के सब निर्णय करता है और नियंत्रण रखता है। कौन है वो? वो तो तुम ही हो। तो प्रार्थना हमेशा स्वयं से ही करी जाती है। और किससे प्रार्थना करोगे? प्रार्थना करके तुम स्वयं को याद दिला रहे होते हो कि तुम कितने दुख में हो। प्रार्थना करके तुम स्वयं को याद दिला रहे होते हो कि तुम कितने ज़्यादा गैर भरोसेमंद हो। प्रार्थना करके तुम स्वयं को याद दिला रहे होते हो कि तुम कितने मूर्ख हो। यही तो कह रहे होते हो ना, मैं अपना बुरा ना करूं, मैं अपना बुरा ना करूं। हम जब यहाँ बोधस्थल में प्रार्थना करते भी हैं तो क्या बोलते हैं? हे राम मुझे मुझसे बचा। कह तो रहे हैं हे राम, पर आगे देखो बात क्या कही है, मुझे मुझसे बचा। स्पष्ट है कि हम बड़े कमज़ोर हैं और हम बड़े खतरे में भी हैं। हम अपना ही नाश करने के लिए उतावले हैं। अगर मेरा नाश मैं ही करने वाला हूं तो मुझे खुद को ही तो रोकना है ना अपना नाश करने से। तो इससे कई बातें एक साथ पता चल रही हैं। पहली बात, मैं बहुत खतरे में हूँ क्योंकि दुश्मन दूर नहीं है। दूसरी बात, मैं बहुत कमज़ोर हूँ। तीसरी बात, मैं बहुत मूर्ख हूँ, मैं अपना ही नाश करा जा रहा हूँ। चौथी बात, जो बात मैं अभी कह रहा हूँ वो बात मुझे आगे याद नहीं रहनी है, क्योंकि अगर याद रहती होती तो मैं अपना नाश नहीं कर रहा होता। प्रार्थना इन सब उपद्रवों और कमजोरियों से निपटने का उपाय है। प्रार्थना में तुम बार-बार अपने आप को अपनी जिम्मेदारी याद दिलाते हो और साथ ही साथ अपनी कमजोरी भी। जिम्मेदारी ये याद दिलाते हो कि तुम में ही सारी ताकत है अपना नुकसान करने की और अपना भला करने की। और जब अपनी कमजोरी याद दिलाते हो तो ये याद दिलाते हो तुम में कोई ताकत नहीं है, तुम अपना नुकसान कर जाओगे। तुम दोनों बातें एक साथ याद दिलाते हो खुद को। इन दोनों बातों को स्वयं को ही स्मरण कराने का नाम प्रार्थना है। पहली बात ये कि मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, मैं इतना शक्तिशाली हूँ कि अपना नाश भी कर सकता हूँ, उद्धार भी। और दूसरी बात, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मैं बहुत अशक्त हूँ। कैसे पता? मैं कर तो सकता हूँ अपना कल्याण भी और अपना नाश भी, पर करता मैं अक्सर अपना नाश ही हूँ। मैं बहुत कमज़ोर हूँ और मैं भुलक्कड़ हूँ। जो बात मुझे अभी याद है थोड़ी देर में मैं भूल जाऊँगा। इसीलिए प्रार्थनाओं को कई बार दोहराने की प्रथा है। अभी तुम्हें याद आया और थोड़ी देर में तुम फिर भूल जाओगे। बात समझ में आ रही है? हुँ? ये जो इंद्रियां हैं ये जगत को देखती तो ज़रूर हैं, पर जगत का सिर्फ असार तत्व ही देखती हैं। मूल बात क्या है इस संसार की, वो ये इंद्रियां कभी देख नहीं पाती। प्रार्थना है कि जब मुझ में ये संभावना, ये क्षमता है ही कि मैं पर्दे के पार देख सकूं, कि मैं झूठ को उतार देख सकूं, तो मैं क्यों नहीं उस संभावना का प्रयोग करता। इतना ज़्यादा लाचार और शक्तिहीन तो मैं नहीं हूं कि झूठ मेरे सामने खड़ा रहे और मुझे सच की ज़रा भी भनक ना लगे। पता तो मुझे चल ही जाता है, कि जो मुझे दिख रहा है, जो मेरी धारणा है, संसार के बाबत जो मेरा विचार है, उसमें खोट है, खोखला है वो। लेकिन उसके बाद भी मैं अपने खोखले विचार और मान्यता के ही पक्ष में खड़ा हो जाता हूँ। मैं दूसरा विकल्प कभी चुनता ही नहीं कि कोई चीज़ अगर खोखली लग रही है तो उसमें आगे जिज्ञासा करो, अन्वेषण करो, मामले की तह तक पहुंचो, वो मैं कभी करता ही नहीं। प्रार्थना करी जा रही है कि जब भी मुझे ज़रा सा भी संशय हो कि कहीं कुछ खोट है, दाल में कुछ काला है, तो मैं आलस्य का, प्रमाद का, धारणाओं का और भय का बंधक बनकर न पड़ा रहूँ, बल्कि ऊर्जा से और श्रद्धा से भर करके सत्य जानने के लिए उत्सुक हो जाऊँ। यही तो चुनाव करना होता है आपको। आपके सामने एक स्थिति है संसार में, और वो जो स्थिति है वो निन्यानवे प्रतिशत आपको सामान्य ही लग रही है। उसमें कुछ आपको ऐसा नहीं लग रहा है जो आपके कान खड़े कर दे, पर एक प्रतिशत आपको थोड़ा खटका हो रहा है, कोई बात खटक रही है। अब या तो आप अपने आप को तर्क दे सकते हैं कि जो खटका है, जो अंदेशा है, वो एक प्रतिशत ही तो है, निन्यानवे प्रतिशत तो सब कुछ ठीक ठाक और सामान्य ही लग रहा है, तो ठीक ही होगा। एक विकल्प ये है अपने आप को समझा लेने का। और दूसरा विकल्प ये है कि ये जो एक प्रतिशत है, अगर यही सही निकल गया तो बड़ा नुकसान हो जाना है। मैं जांच पड़ताल क्यों ना करूँ, मैं सवाल क्यों ना पूछूँ, मैं मामले की जड़ तक क्यों ना पहुंचूं। तो जो भ्रमित रह जाता है वो वास्तव में भ्रमित नहीं रह जाता है, उसने भ्रमित रहने का चुनाव किया होता है, क्योंकि जिज्ञासा करने का, सच जानने का विकल्प उसके पास था। उसने प्रमाद में, तमसा में, आलस में उस विकल्प का इस्तेमाल ही नहीं किया। बात समझ में आ रही है? तो प्रार्थना की जा रही है कि ये जो इंद्रियाँ हैं, हम्म, मन है, बुद्धि है, ये असार में लिप्त होकर न रह जाएँ, ये सदा सार जानने को आग्रही रहें। दूसरा अध्याय इस श्लोक के साथ खुलता है।
हम्म? हमारी इंद्रियाँ सिर्फ़ पदार्थ की सतह से संतुष्ट ना हो जाएँ। हमारा मन संसार की सतह से संतुष्ट ना हो जाए। हमें सदा ये आग्रह रहे कि हमें वस्तुओं तक, वस्तु माने सत्य, वस्तु माने चीज़ नहीं, जैसा कि हम सामान्य बोलचाल की भाषा में कहते हैं। हमें सदा ये आग्रह रहे कि हमें संसार की वस्तुता तक पहुंचना है, वास्तविकता तक पहुंचना है, संसार की सच्चाई तक पहुंचना है। ये प्रार्थना है। और ये प्रार्थना मैं फिर कह रहा हूं कि बस एक तरह का अपने आप को रिमाइंडर है, पुनः स्मरण है कि भूल मत जाना। जानते तो हो पर भूल जाते हो। ये स्वयं को ही याद दिलाया जा रहा है। हम्म? जैसे कोई स्वयं को ही झकझोर के जगा देना चाहता हो, दूसरा कोई है ही नहीं ना, कौन तुम्हारी मदद करेगा? आ रही बात समझ में?